हेलो फ्रेंड्स, कैसे सब? उम्मीद है कि सब अच्छे खुश मस्त स्वस्थ होंगे, अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो आपके लिए काफ़ी अच्छी जो है ना खुशखबरी आई है कि उत्तर प्रदेश के अंदर, यूपी के अंदर जो लेक्चरर की जो पोस्टें निकली है उसके बारे में हम डिटेल के अंदर अभी जानेंगे कि क्या-क्या क्वालिफिकेशन है, क्या-क्या एज है, कितनी पोस्टें हैं, आपको प्रिपरेशन कैसे करनी है, ठीक है, कैसे आप जो है ना अच्छा स्कोर अचीव कर सकते हो और अपनी जॉब को सिक्योर कर सकते हो। तो मेरे साथ शुरू से लेके एंडिंग तक ये वीडियो देख लेना, आपको बार-बार किसी और वीडियो को देखने की नीड नहीं होगी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले तो ये lecturer male female government inter college examination 2020। तो ये इंटर कॉलेज एग्जामिनेशन जो होता है उसके अंदर ये पोस्टें निकली हैं, ठीक है। और आगे जाके मैं आपको हिंदी के अंदर भी एडवर्टाइजमेंट जो है ना वो दिखाऊंगा कि उसके अंदर क्या-क्या है। कुछ लोग ऐसे हैं जो हिंदी मीडियम से हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो इंग्लिश मीडियम से हैं। और इसका जो मैं आपको बता दूं कि अगर आपको ये एडवर्टाइजमेंट सारा का सारा चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम का, ठीक है, तो वहाँ से ये आप ले सकते हो। तो चलिए अब बात करते हैं इस पे, जो आपकी डेट है उस पर पहले बात कर लेते हैं कि ऑनलाइन एप्लीकेशन 22 दिसंबर 2020 से आपका स्टार्ट हो चुका है। और बात करें अगर बैंक जो है ला-, फीस, अ, जमा कराने की जो लास्ट डेट है वो है 18 जनवरी 2021। और ऑनलाइन सबमिशन एप्लीकेशन आप कर सकते हो लास्ट डेट 22/1/2021, ठीक है, 22 जनवरी 2021। उसके बाद हम बात करेंगे कि मेन मेन जो है चीज़ें इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे अभी, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हैं सब्जेक्ट पहले तो काफ़ी सारे हैं, ठीक है। मैं आपको मैथ के बारे में बताऊंगा क्योंकि हम जो है इस चैनल पे सिर्फ मैथ की बात करते हैं, ठीक है। बाकी की अगर कोई वीडियो देख रहा है तो आप देख सकते हैं हिंदी, इंग्लिश, फिजिक्स, ऐसे अलग-अलग पोस्टें हैं। तो सबसे ज़्यादा अगर पोस्टें देखें तो वो मैथ की ही हैं, ठीक है। मैथ की ही सबसे ज़्यादा पोस्टें अगर देखा जाए 132 पोस्ट है। नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है, 132। अनरिजर्व्ड मतलब कि अनरिजर्व्ड का मतलब होता है जनरल कैटेगरी के अंदर 53 है, ई डब्ल्यू एस के अंदर 13 है, ओ बी सी के अंदर 36 है, एस सी के अंदर 28 है, एस टी के अंदर 2 पोस्टें हैं। आज तक की जी आई सी के अंदर जो भी भर्ती आई है उसमें सबसे ज़्यादा पोस्टें अगर निकाली गई हैं तो इस बार निकाली गई हैं। ये है मेल के लिए। और आ-, हम आगे चलते हैं, फीमेल का देखते हैं, ठीक है। फीमेल ब्रांच के अंदर, फीमेल ब्रांच के अंदर भी मैथ के अंदर 137 पोस्टें हैं, यहाँ भी पूरा पूरा स्कोप है, ठीक है। तो यहाँ देखिए math number of vacancies female, इसमें होता क्या है, मेल वाले जो है ना वो सिर्फ मेल में भर सकते हैं, फीमेल वाले मेल और फीमेल दोनों में अप्लाई कर सकते हैं। बट मैं बोलूँगा फीमेल वाले फीमेल में ही अप्लाई करें क्योंकि यहाँ नंबर ऑफ पोस्ट्स ज़्यादा है, ठीक है। तो ये मेन मेन बात होगी हमारी इसकी। अब हम बात कर लेते हैं इसकी फीस स्ट्रक्चर की।
और आगे चल के हम सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। और अगर अभी तक mission D triple S B YouTube जो चैनल है हमारा, जो कि सिर्फ जैसे कि जी I S हो गया, टी जी टी मैथ हो गया, ठीक है, पी जी टी मैथ हो गया, ठीक है, इससे ही रिलेटेड हम जो है सारी वीडियोस बनाते हैं, तो ये ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जो है ना आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। और एप्लीकेशन भी mission DSSSB के नाम से है प्ले स्टोर के ऊपर, और डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक भी मिल जाएगा। यहाँ पे हमने कोर्स जीआईसी का अभी लॉन्च कर दिया है, जिसमें आपको कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जाएगी जीआईसी मैथ की, ठीक है, मैथ पोर्शन की। तो चलिए हम आगे डिस्कस करते हैं। यहाँ आप देखिए फीस जो है कोई ज़्यादा नहीं होती, इसमें हंड्रेड प्लस एक पच्चीस रुपये प्रोसेसिंग फीस होती है, एक सौ पच्चीस रुपये फीस है, कोई ज़्यादा फीस भी नहीं है। बाकी की अगर देखा जाए अलग अलग कैटेगरी के अंदर बैकवर्ड, शेड्यूल कास्ट, और मैं एक बात बताऊं आपको, काफ़ी लोगों को ये कन्फ्यूज़न रहती है ना कि अदर स्टेट वाले अदर स्टेट वाले जनरल में काउंट होते हैं हमेशा, ठीक है, यूपी वाले काउंट होंगे अगर कोई स्पेशल कास्ट कैटेगरी के अंदर है, अदरवाइज बाकी अदर स्टेट वाले जनरल में काउंट होते हैं, ठीक है। यहाँ पे अलग अलग फीस स्ट्रक्चर आप देख सकते हो। नेक्स्ट हम देख लेते हैं जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसकी बात की जा रही है, वो क्या चीज़ है। यहाँ देखिए पुरुष या महिला जो भी है, कोई भी सब्जेक्ट है जैसे समाजशास्त्र, भूगोल, जो है ना अर्थशास्त्र, इतिहास, नागरिक शास्त्र, ऐसे ही हमारा जो है मैथ है वो है गणित, ठीक है। गणित में भी क्या है, भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से संबद्ध विषय में स्नातकोत्तर उपाधि या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई उपाधि, मतलब कहने का इसेंशियल जो क्वालिफिकेशन है वो आपकी, अगर आप एमए मैथ हो या एमएससी मैथ हो तो दोनों की दोनों ही जो है इसके अंदर चलेंगे, ठीक है। इसेंशियल क्वालिफिकेशन यही है, अगर आप एमए एमएससी हो तो आप इस जो है ना टेस्ट को दे सकते हो, ठीक है, और इसकी जॉब जो है सिक्योर कर सकते हो। नेक्स्ट जो है हमारी प्रेफरेंशियल, सॉरी प्रेफरेंशियल के अंदर देखिए क्या है कि प्रवक्ता शिक्षा शास्त्र, शिक्षा शास्त्र और गृह विज्ञान तथा वाणिज्य को छोड़कर, ध्यान रखिए उनको छोड़कर बाकी जितने भी विषय हैं उसके अंदर राजकीय या मान्यता प्राप्त प्रशिक्षण विद्यालय के एलटी डिप्लोमा या भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय में शिक्षा शास्त्र में जो है ना स्नातक उपाधि। कहने का मतलब एलटी डिप्लोमा पहले होता था, अब होती है बीएड, ठीक है, इसके अंदर बीएड मांगी गई है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं एज लिमिट की। यहाँ पे एज लिमिट जो है 21 ईयर कम से कम होनी चाहिए, 40 ईयर से ऊपर नहीं होना चाहिए। जुलाई एक दो हज़ार बीस से, एक जुलाई 2020 से पहले पहले जो है 40 साल से ऊपर का नहीं होना चाहिए, वही इसके अंदर वैलिड है। कहने का मतलब ये है कि हमारे पास 21 से लेकर के 40 साल तक अगर हमारी एज है तो हम इसे फिल कर सकते हैं।
जो बाकी की जो है ना अपर एज लिमिट है उसके अंदर अलग अलग देखिए दिया गया है कि उनको कितनी कितनी छूट मिलेगी, मतलब चार पाँच साल की अलग से छूट मिलती है, वो स्पेशल कैटेगरी वाले बंदों को ही मिलेगी, ठीक है, जो कि अलग अलग रिलैक्सेशन के अंडर आते हैं, ठीक है। वो आप देख सकते हैं क्या क्या है, डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम का, वहाँ से आप ज्वाइन करके इस सारे नोटिफिकेशन को, ओरिजिनल नोटिफिकेशन को ले सकते हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं Syllabus के ऊपर, ठीक है। यहाँ पे जनरल स्टडीज़, कुछ ऐसे चीज़ें हैं जो जनरल भी आपसे पूछी जाएंगी और सब्जेक्ट स्पेसिफिकेशन भी होंगी, ठीक है। और सबसे बड़ी मज़े की बात यह है इस बार इंटरव्यू नहीं है, ठीक है, इंटरव्यू नहीं है, ठीक है। क्यों? और इसके अंदर डायरेक्ट मेरिट लिस्ट लगेगी, उसी के बेस पे आपका जो है ना सिलेक्शन होगा। अब मैं बता दूं मैथ वाले, क्योंकि मेरे साथ सारे मैथ वाले जुड़े हुए हैं, तो यहाँ देखिए मैथ वालों के लिए एक अच्छी बात यह है कि यहाँ पे एक तो है लॉजिकल रीजनिंग। लॉजिकल रीजनिंग में आपको पता ही है कि मैथ वाले जो है इसको आसानी से कर लेते हैं। दूसरी चीज़ जो इसके अंदर है, मैथ वालों को जो है नंबर उस उनके बन सकते हैं elementary mathematics up to eighth level, arithmetic and numerical ability जो होता है, ठीक है, उसके अंदर भी अच्छा स्कोर जा सकता है। तो यहाँ पे अच्छे अच्छे जो है ना दो सेगमेंट दिए गए मैथ वालों के लिए, तो वो काफ़ी हेल्पफुल होते हैं, अच्छे नंबर इसमें बन जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम आगे बात करें तो प्रथम दो पेपर होंगे इसके अंदर, एक मुख्य परीक्षा होगी, एक जो है ना प्रारंभिक परीक्षा होगी। पहले पहले एक जो है टेस्ट होगा, सेकंड फिर दूसरा टेस्ट होगा। यहाँ पे देखिए प्रश्न सॉरी प्रथम प्रश्न पत्र सामान्य हिंदी व निबंध, जैसे हिंदी की अगर हम मुख्य लिखित परीक्षा हेतु परीक्षा योजना पाठ्यक्रम, ठीक है। तो एक बार इसको छोड़िए, ऊपर देखिए कि 120 क्वेश्चन जो है आपके आने वाले हैं। 80 प्रश्न जो है ना विषय के 80 प्रश्न होंगे, सामान्य अध्ययन के 40 प्रश्न होंगे, दो घंटे का टाइम होगा और टोटल 300 नंबर का होगा। मतलब अगर हम मार्क्स की बात करें तो टोटल 300 मार्क्स का एग्जाम होने वाला है, ठीक है। अब हम बात करते हैं नंबर ऑफ क्वेश्चंस की। क्वेश्चंस अगर बात करें तो 120, 120 क्वेश्चन होने वाले हैं। टाइम की मैं बात कर लेता हूँ, 120 मिनट ही मिलेंगे, मतलब दो घंटे ही आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। और 120 प्रश्न में से अगर मैं बात करूँ, 80 प्रश्न तो आपके मैथ से आने वाले हैं, ठीक है, और 40 प्रश्न जो है ना आपके किससे आने वाले हैं, जो है ना जन सामान्य अध्ययन से, ठीक है, ये जो जनरल स्टडीज़ है। तो यहाँ पे क्या है कि हमारा जो आठ नंबर और दस नंबर जो है ये मैथ का है, इन दोनों पोर्शन से अगर मैं देखूं तो दस से बारह क्वेश्चन यहाँ पे आपके कवर हो जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे टोटल चालीस क्वेश्चन आने वाले हैं। बाकी कुछ कुछ आप जैसे करंट अफेयर वगैरह मैं भी आपको प्रोवाइड करवाता रहूँगा, तो वो सारी चीज़ें करते रहेंगे तो इनमें से भी काफ़ी अच्छा स्कोर आप कर सकते हो। मेन है आपका मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स के अगर आप चाहो तो पैंसठ से पिचहत्तर तक क्वेश्चन आप सही कर सकते हो विद शॉर्टकट ट्रिक्स जो हम करने वाले हैं इस कोर्स के अंदर।
ठीक है। अगर वो आपने सीख लिया, जैसे कोई भी क्वेश्चन आता है तो हम ऐसे पुट कर करके जो है ना ऑप्शन से कर करके जो है आंसर देते हैं, तो उसमें बहुत मज़ा आता है और क्वेश्चन बहुत जल्दी होते हैं, तो वहाँ से स्कोर करना होता है। अब यहाँ पे मैं एक चीज़ और बता देता हूँ आपको कि यहाँ पे मिनिमम जो है ना, मिनिमम जनरल कैटेगरी की अगर मैं बात करूँ, ठीक है, तो वहाँ पे 40% जो है मिनिमम आपको लाने ही लाने हैं। अदर कास्ट, अदर कास्ट कैटेगरी की अगर मैं बात करूँ जो भी है, तो 35%। आगे हम चल के देखेंगे, वो लिखा हुआ है इसमें। तो 40% लाने, 120 क्वेश्चन है तो 48 क्वेश्चन आपको सो अच्छे से आने ही चाहिए। मतलब 48 क्वेश्चन से नीचे अगर आए तो आप क्वालिफाई नहीं है, मतलब सेकंड पेपर में आप बैठ ही नहीं सकते। फर्स्ट पेपर में 48 क्वेश्चन कंपलसरी है। तो मैं बोलूँगा आपके जो है ना, अगर आपको सेफ स्कोर खेलना है, ठीक है, तो आपके कम से कम 60 से 70 क्वेश्चन जो है ना सही होने चाहिए, तभी हम मान सकते हैं कि सेफ स्कोर है, ठीक है। मैं बोलूँगा इससे भी ऊपर जाना है हमने, ठीक है, क्योंकि हम 60 से 70 क्वेश्चन तो मैथ के ही मान के चल रहे हैं और दस, आ, कम से कम 15 से 20 क्वेश्चन इसमें मान के चल रहे हैं। तो मैं बोलूँगा अभी जो नेक्स्ट सिनेरियो अगर हम देखें तो 80 से 90 क्वेश्चन आपके अगर सही होंगे तभी आपकी बात बन पाएगी, ठीक है। रियलिटी है, रियलिटी जो है ना पता होनी ज़रूरी है, तभी हम उसी लेवल से तैयारी करेंगे तो अच्छा रहेगा। इसमें हमने एप्लीकेशन के अंदर टेस्ट सीरीज़ वगैरह डाली है, इसके अंदर आप बार बार टेस्ट देते हो ना, टाइम चलता है, तो उससे ना टाइम मैनेजमेंट अच्छा होता है, एक्यूरेसी आती है, आपको पता चलता है कि 2 घंटे में मैं कितना कुछ अचीव कर सकता हूँ, तो वो सारी चीज़ें एप्लीकेशन के अंदर रहती हैं। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं इस पे अंदर मुख्य लिखित परीक्षा। इसके अंदर ना दो चीज़ें रहेंगी आपकी, यहाँ देखिए आप, एक तो प्रश्न पत्र, प्रथम प्रश्न पत्र, इसके अंदर सामान्य हिंदी होगी, ठीक है, जो कि 2 घंटे का होगा। उसके बाद सेकंड वैकल्पिक पेपर होगा जो, जो कि आपका, अगर आपने आपका मैथ सब्जेक्ट है तो मैथ का होगा, 3 घंटे का होगा, 300 नंबर का। हिंदी का Syllabus यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, तो यहाँ जो भी 100 नंबर का मैंने अभी बताया, 50 का ये, 50 का ये आप देख सकते हैं, सामान्य हिंदी, हिंदी निबंध, ये आपको खुद से करना होगा। सिंपल है, इसमें भी कुछ ज़्यादा नहीं है, जैसे कि अनेकार्थी शब्द, विलोम शब्द, पर्यायवाची, तत्सम, तद्भव, ये जो नॉर्मल हिंदी होती है। उसके बाद निबंध में कुछ भी साहित्य, संस्कृति, ये निबंध वगैरह, ये चीज़ें होंगी सारी लिखनी होंगी, ठीक है। उसके बाद ऑप्शनल सब्जेक्ट आया था आपका जो 300 नंबर का यहाँ मैंने आपको बताया, वो चीज़ यहाँ पे हम कवर करेंगे कि आपका जो मैथ सब्जेक्ट है, मैं मैथ, मेन मैथ की बात कर रहा हूँ, वो चीज़ें हमको कैसे देखनी है, उसकी हम प्रिपरेशन कैसे करेंगे। और सेकंड जो पेपर होगा आपका मैथ का, लिखित प्रश्न पत्र है जो, ठीक है। परीक्षा योजना, वैकल्पिक विषयों के परंपरागत प्रश्न पत्र की रचना हेतु प्रश्न, प्रश्न पत्रों के स्वरूप एवं अंकों का विभाजन निम्न। प्रश्नों की कुल संख्या 20 होगी, ठीक है। यहाँ पे देखिए प्रश्नों की कुल संख्या जो है 20 होगी। सभी क्वेश्चन अनिवार्य होंगे, सभी प्रश्न खंडों में विभाजित रहेंगे। जैसे कि खंड ए के अंतर्गत प्रश्न पत्रों के 5 प्रश्न सामान्य उत्तरीय उत्तरों की शब्द सीमा 250 एवं प्रत्येक प्रश्न 25 अंक का होगा। 25 के होंगे, 5 होंगे। उसके बाद ब है के अंतर्गत 5 लघु उत्तरीय प्रश्न होंगे जिसकी 150 शब्दों में उसका आंसर देना होगा, प्रत्येक 15 अंक का होगा। और स है जो 10 प्रश्न अति लघु उत्तरीय होंगे जिसमें उत्तरों की शब्द सीमा 50 होगी, प्रत्येक 10 अंक का होगा। ठीक है, इसका आपको जो है ना ध्यान रखना है। तो यहाँ पे क्या है कि ये मतलब मैं दोबारा से फिर बता दूं, प्री प्लस मेन दो परीक्षाएं आपकी होने वाली हैं। जो प्री है उसकी प्रिपरेशन हमने अभी स्टार्ट कर दी है, जो कि 1 जनवरी 2021 से हम स्टार्ट करने वाले हैं। उसका कोर्स मैंने लॉन्च कर दिया है एप्लीकेशन के ऊपर, जो ऐप है आपकी mission DSSSB, ठीक है, mission DSSSB के ऊपर जीआईसी के नाम से, जीआईसी मैथमेटिक्स के नाम से, उसके अंदर हम जो है अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे प्री की, क्योंकि आपको पता है प्री और मेंस दोनों को मिलाकर ही आपकी मेरिट लिस्ट बनने वाली है। तो सिंपल सी बात है, प्री में स्कोर करना अच्छा जो है आपके लिए ज़्यादा आसान रहेगा मेरिट में आने के लिए, क्योंकि नेक्स्ट जो मेंस वाला पेपर है वो आपका रिटर्न पेपर है। घबराने की इसमें कोई ज़्यादा बात नहीं है, आपकी अच्छी प्लानिंग होगी, अच्छे से आप कर सकते हो। ठीक है, प्री में जितना हो सके मैक्सिमम अपने स्कोर लाना है, क्योंकि दोनों की मिलाकर ही मेरिट लिस्ट बनने वाली है। और दूसरी बात मैं आपको बता दूं, जो ये कोर्स है अभी अभी हाल फिलहाल के अंदर ये डिस्काउंट के अंदर चल रहा है। ठीक है, 1 जनवरी 2021 तक अगर आप ले सकते हो तो ये डिस्काउंट के अंदर चल रहा है। उसके बाद इसके प्राइस जो है इंक्रीज हो जाएंगे। हमें आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप का नंबर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है, 7056243289। आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, इस नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं। और दूसरी बात, एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप डायरेक्ट स्टोर टैब में जा कर के देख भी सकते हैं कि कोर्स क्या है, उसमें क्या-क्या हम जो है ना आगे हम Syllabus भी डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या आने वाला है। ठीक है, और एक डिटेल्ड के अंदर वीडियो बनाऊंगा जिसके अंदर आपको बताऊंगा कि Syllabus कैसे कैसे आपको करना है और कैसे आप मैक्सिमम स्कोर कर सकते हो। तो चलिए हम थोड़ा सा Syllabus पे भी देख लेते हैं। मैथमेटिक्स की अगर मैं बात करूं, रिलेशन एंड फंक्शन है, अलजेब्रा के अंदर मैट्रिक्स है, डिटर्मिनेंट्स हैं, कैलकुलस के अंदर लिमिट ऑफ फंक्शंस हैं, इंटीग्रेशंस हैं, ठीक है, डिफरेंशियल इक्वेशंस हैं, ठीक है, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री हो जिसमें टू डी हो गया, थ्री डी हो गया, ठीक है, वेक्टर कैलकुलस हो गया, वेक्टर्स हो गया जिसके अंदर, ठीक है, थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री हो गया। उसके बाद जो हमारा रहता है Syllabus, Equation of a sphere, cone cylinder वाले हो गए, ग्रुप थ्योरी हो गई, ठीक है, जिसमें अब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा आ गया, मॉडर्न अलजेब्रा जिसे बोलते हैं, लीनियर अलजेब्रा हो गया, डिफरेंशिएशन हो गया, वेक्टर इंटीग्रेशन हो गया, रेमान इंटीग्रेशन हो गया, स्टैटिक्स हो गया, डायनेमिक हो गया और ट्रिग्नोमेट्री हो गया। तो ये सारी चीज़ें हमारी रहती हैं। इसको ब्रीफ के अंदर हम एक नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर करेंगे। और मैं आपको बताना चाहता हूँ जो ऐप है हमारी, एक सेकेंड, यहाँ जो जो ये ऐप है mission DSSSB, इसके अंदर हम हम क्या करते हैं, वीडियो लेक्चर होते हैं चैप्टर वाइज, ठीक है। हम आपको चैप्टर वाइज वीडियो लेक्चर देते हैं, plus chapter wise PDF files देते हैं प्रैक्टिस के लिए, और चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज देते हैं, जिसके अंदर मान लीजिए हंड्रेड बच्चों ने टेस्ट दिया तो आपको पता चलता है कि मेरा रैंक क्या है, ठीक है। उसके बाद फुल लेंथ टेस्ट सीरीज देते हैं, ठीक है, प्लस डाउट डाउट सेशन रहता है, डेली डेली आप डाउट ले सकते हो और आपका इवनिंग तक डेली रिप्लाई मिल जाएगा एक साल तक, ठीक है, एक साल तक रहता। इसका एग्ज़ाम जो है पाँच छः महीने में होगा, तो टाइम काफ़ी है, आप अच्छे से तैयारी कर सकते हो। इसके बाद जो एक चीज़ इसमें और मेन रहती है, प्रीवियस पेपर रहते हैं, प्रीवियस पेपर सोल्यूशन रहते हैं, ठीक है। मेरी लिखाई के लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, इतनी अच्छी नहीं है, चलिए कोई बात नहीं। ये मेन आपका जो है हमने एडवर्टाइजमेंट देख लिया कैसे कैसे आप अप्लाई कर सकते हो। फिर से मैं आपको डेट्स के पे लेके जाता हूँ ताकि आपको डेट्स जो हैं क्लियर हो जाएं, कोई डाउट ना रहे कि आपको कब कब अप्लाई करना है, ऐसा ना हो कि आप अप्लाई। और टेलीग्राम ग्रुप जरूर जरूर ज्वाइन कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मिल जाएगा, ठीक है, mission DSSSB का। और यहाँ पे इंटर कॉलेज एग्जामिनेशन 2020 है, 22/12/2020 से स्टार्ट हुए थे और 22/1/2021 तो लास्ट सबमिशन है। फीस का ऑनलाइन लास्ट सबमिशन है 18/1/2021, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।